बेन का मर्डर उसके घर में हुआ था। बेन के दोस्त रॉय और जोज अपराध स्थल पर मौजूद थे। प्रसिद्ध jasus mehul को जांच के लिए बुलाया गया था। जांच के दौरान थोड़ी बहुत जानकारी मिल गई थी। रॉय के पास एक पीली कार थी, जोज के पास एक लाल कार थी और बेन की हत्या कर दी गई थी। एक काली कार थी जिसे एक हफ्ते के लिए उसकी जगह पर पार्क किया गया था। पूछताछ के दौरान रॉय ने कहा, मैं आज सुबह जल्दी ही अपनी कार में आया। जब मैं आया तो जोज की कार पहले से ही वहां खड़ी थी। जोज ने कहा, मैं आज सुबह आया था और रॉय की कार पहले से ही वहां खड़ी थी। मुझे कुछ भी मालूम नहीं है। क्या आप बता सकते हैं कि बेन का मर्डर किसने किया, रॉय ने या जोज ने? रॉय जोज से पहले आया था क्योंकि वह खुशी के बाद आता था। उसकी कार को बीच में नहीं रखा जाएगा क्योंकि दरवाजा नहीं खुलेंगे।